दोस्तों कई बार जो है सवाल देखने में बड़ा मुश्किल होता है लेकिन Solution उतना ही आसान होता है। जैसे कि ये सवाल खरगोश और कछुए की कहानी आप सभी ने सुनी होगी, उसी पर बेस्ड है। देखिए जरा, Once upon a time the king of jungle planned a 2 kilometre race between rabbit and tortoise. तो 2 किलोमीटर की रेस प्लान की गई रैबिट और टॉर्टोइज के बीच में, खरगोश और कछुए के बीच में। Soon after the start of the race the rabbit took a huge lead, क्योंकि रैबिट बहुत फास्ट था और उसने एक लीड बना ली। On realizing that even after taking a nap of T minutes he would beat tortoise by 13 minutes. तो उसने सोचा कि अगर मैं टी मिनट्स की नींद भी ले लूंगा तो भी मैं टॉर्टोइज को 13 मिनट से बीट कर दूंगा। ओवर कॉन्फिडेंस, मैथ्स भी बहुत अच्छी थी, आपने देखो कितनी कितनी अच्छी तरीके से उसने आइडिया लगा लिया कि टी मिनट्स नींद लेने के बाद भी मैं उसे 13 मिनट से बीट कर दूंगा। He stopped under a tree and went to sleep. Okay, सो गया। मीनवाइल टॉर्टोइज केप्ट वॉकिंग, कछुआ अपनी चाल से चलता रहा। When the rabbit woke up, जैसे ही रैबिट सोकर उठा उसने रियलाइज किया कि यार लेट हो चुका है काफी। तो उसने देखा कि उसने टी मिनट्स के लिए जो प्लान किया था उसने 14 प्लस टी मिनट्स की नैप ले ली, यानी 14 मिनट की एक्स्ट्रा नींद उसने ले ली। And immediately started running towards the target with a higher speed, 3/2 times speed, मतलब 1.5 गुना कर दी अपनी स्पीड उसने, है ना। The race eventually ended in a dead heat. तो डेड हीट का मतलब ये होता है कि दोनों सेम टाइम पर डेस्टिनेशन पर पहुंचे। Now if the ratio of original speed of rabbit to that of tortoise was six is to one and the rabbit overstretched his nap by 1 1 by 6 t minutes, then how long did the tortoise take to complete the race? है ना। तो ये सवाल देखकर आपको लगेगा कि इसको छोड़ देना चाहिए, पर छोड़ने से पहले आप जरा यहां पर कुछ क्लू अगर दिया गया है तो उस पर ध्यान दीजिए। यहां पर इन दोनों चीजों को आप रिलेट कीजिए। हम ये कह सकते हैं कि उसने टी मिनट्स प्लान किया था और 14 मिनट एक्स्ट्रा नींद ली, 14 मिनट से अपनी जो नैप है वो ओवर स्ट्रेच कर दी। तो we can say यहां पर जो 1 1 बाई 6 टी मिनट्स जो ओवर स्ट्रेच टाइम दिया गया है वो किसके बराबर होना चाहिए, 14 मिनट के बराबर होना चाहिए। यस, तो we can say it is nothing but 7 by 6 t equals to 14। तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, 12 मिनट। यस, अब जब टी की वैल्यू 12 मिनट आ चुकी है, इसका मतलब ये है कि जो रैबिट ने सोचा था वो ये सोचा था कि मैं 12 मिनट की नींद लूंगा, टी मतलब 12, 12 मिनट की नींद लेकर भी उसे 13 मिनट से हरा दूंगा। इसका मतलब अगर रैबिट लगातार चलता रहेगा तो 25 मिनट से टॉर्टोइज को हरा देगा, क्योंकि 12 मिनट तो वो सो गया और 13 मिनट से उसे फिर भी हरा रहा है वो, यानी कि 12 प्लस 13 25 मिनट कम समय वो ले रहा है टॉर्टोइज की तुलना में।
और हमें यहां पर उनकी स्पीड का रेशियो भी दिया गया है, तो रैबिट और टॉर्टोइज की स्पीड का रेशियो हमें दिया गया है सिक्स इज टू वन, है ना, ये स्पीड का रेशियो है। तो टाइम टेकन का ratio to cover the same distance, और we can say the race one by six हो जाएगा रिवर्स, राइट। तो इनके बीच में जो डिफरेंस आना चाहिए आइडली वो कितना आना चाहिए, five parts, and that should be equal to बारह मिनट उसने नींद ली और प्लस तेरह मिनट से फिर भी उसे बीट कर देगा, यानी कि पच्चीस मिनट आइडली रैबिट कम ले रहा है टॉर्टोइज की तुलना में। तो पांच की वैल्यू कितनी हो गई पच्चीस, तो एक की वैल्यू हो गई पांच, यानी कि जो टॉर्टोइज टाइम ले रहा है वो सिक्स ले रहा है, तो सिक्स इंटू फाइव यानी थर्टी मिनट्स, यानी टॉर्टोइज रेस को फिनिश करेगा थर्टी मिनट्स में। वही हमसे पूछा है what is the time taken by tortoise to complete the race. Yes, तो क्वेश्चन को छोड़ने से पहले, स्किप करने से पहले एक बार क्विकली रीड करेंगे, स्कैन करेंगे, कहीं कोई वहां पर अगर क्लू दिया गया है और आप सॉल्व कर सकते हो उसको लॉजिकली तो सॉल्व करेंगे। अदरवाइज अगर आपको क्वेश्चन ऐसा लगता है कि टाइम टेकिंग है, कैलकुलेटिव है, इक्वेशन वगैरह बनानी पड़ेगी, तब उस क्वेश्चन को छोड़ेंगे, राइट। इसमें भी कई सारी अननेसेसरी चीजें दी गई थी, जैसे कि रेस की लेंथ दो किलोमीटर, इसने अपनी स्पीड थ्री बाई टू टाइम्स कर दी, है ना, ये सारी चीजें कंफ्यूज करने के लिए दी गई थी, काम की चीजें केवल इतनी थी। तो होपफुली सॉल्यूशन आपको समझ आया होगा। वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you so much.